नमस्कार, नेक्स्ट नाइड नीव नेशन देखने हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरी आज की खबर फेल चोकाचिक दुनिया भर में फुटबॉल को चुलाने वाली सबसे बड़ी संस्था फीफा ने ए आई एफेप यानि की All India Football Federation पर बैन लगा दिया है जिसके कारण भारत अव अक्टूबर में होने वाले Women's Under 17 Football World Cup की मेजबानी नहीं कर पाएगा और साथ ही भारतिये फुटबॉल टीम कभे भी इंटरनाशनल इवेंट्स नहीं खेल पाईगा चलिए जानते हैं आकर क्यूं लगाया गया प्रतिवन फीफा ने तीसरे पक्षत्वारा गैर कानूनी दखल का हवाला देकर पीते सोंबार रात ले कड़ा फैसला किया फीफा ने कहा कि लंबन तुरंत प्रारंव से लागू होगा इसी के साथ फीफा ने बयान में कहा ये सस्पेंशन तभी हटेगा जो AIFF अपनी कारकारी समिती की घोशना नहीं कर देता तरसा सुप्रीम कोट के दखल के बाद देश में फुटबॉल का काम काज प्रशान शकू की समिती यानी COA देख रही है फीफा भारत के खेल मंत्राले से लगतार संपर्क में है और सकरात्मक नतीजे तक पहुचरे की उमीर कर रहा है AIFF को अपने 85 सालों के तिहास में पहली बार फीफा से दिलम मंजेलना पड़ा है तो वहीं अब इस मामले में सुप्रीम कोट भी आक्शन में आ गया है सुप्रीम कोट ने इस मामले को सुझाने के लिए केंद्र सरकार से भी गोहार की है और इस मामले पर अगली सुप्रीम कोट की और से नियुक्त प्रशाष्ट को की समिती यानि COA के चुनावी प्रक्रिया शिरू करती गई है All India Football Federation के पूर्व अध्यक्ष और राष्टवादी कॉंग्रेस पाठी यानि NCP के नेता प्रफुल पटेल जुड़े हुए है 2004 में UPA सर्थकार में नागरिक उडियन मंत्री रहे प्रफुल पटेल को 2009 में अध्यक्ष बनाये गया था 2022 में जब तक सुप्रीम कोट ने उन्हें पद से नहीं हटा दिया था तब तक वे अध्यक्ष बने रहे आला कि आपको बता दे कि भारत के स्पोर्ट कोट के अनुसार कोई भी व्यक्ति तीन बार्च ज़ादा अध्यक्ष नहीं बन सकता अब प्रफुल पटेल राजसंभों के साथ मिलकर चुनाब नहीं होने दे रहे है इस वीच फुटपॉल टीम के कप्तान सुनील चेतरी ने अपनी साथी खिलाडियों को इस पर नाध्यान देनी की सलहा दी है साथी उन्हों ने ये भी कहा है कि लंबन के खत्रे पर जाला चिंता नहीं करनी चाहिए अमेदान पर अपना सर्वश्रेश पंदश्वन जारी रखने के भी सलह दी है फीफा ने कहा कि टूनामेंट का भविच तैस समय में तै किया जाएगा और अगर जरुवत पड़ी तो इस मामने को ब्यूरो ओफ काउंसल को भेजा जा सकता है इसी के साथ फीफा ने ये साफ कह दिया है कि आयोजन अपने तैस समय के अनुसार भारत में आयोजित नहीं हो सकता बाकी और खबरक ले जुड़े हमारे साथ धन्यवाद